सुप्रगान कच्छा किसरी कल हमने इसके पहले भासा वाला पड़ा था आज पड़ेंगे सीचर ये आपका वर्ड तो आपको इस वाले पार्ट में वर्ड, वर्ड की रूप, साइफ्ल एंजन और पड़ना है अहस्वार, विशर, अनुलासी तो सबसे पहले आपको जानना है कि वर्ड क्या है, वर्ड भासा का सबसे छोटा अप्षर है, जिसके टुपड़ें नहीं किये जा सकते, अर्था, जो कुछ हम बोलते हैं, धनी हम कानों से सुनते हैं, और उसको लिखते हैं, वहीं कहलाता है वर्ड, तो आदेर के वर्ड के द और तो 11 पोड़ों से छोटा आ, बड़ा आ, छोटी ही, बड़ी ही, छोटा अ, बड़ा उ, रिरी सी, छोटा ए, बड़ा आ, छोटा ओ, बड़ा आओ, ये हो गए 11, देखें, यहांका देखें वेरें, एक, दो, टी, चार, पांट, छे, साथ, आब, नो, दखस, घ्यारा, य आप आप दिखेंगे स्वर के साहर्ण स्वर की मात्रा हैं, तो जो छोटा आ होता है उसके कोई भी मात्रा नहीं होती है, और बड़ा की मात्रा हैं, छोटी एकी, बड़ी, छोटा उ, बड़ा उ, री-डी-सी, ए-जडी, ए-ए-ण-ड, ओ-गली और और, तो यह हो गया आपका और वेंचन, वेंचन होती है टाइटीज, कसी हत, कह ख, गह घह अंगा, च छ, ज, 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 इया, त, ठ, ड, ढ, अना, त, ख, द, ध, न, प, ह, ब, भ, म, य, र, ल, व, व, श, स, स, हा, यह हो गया आपके वेंचन, तो आप दिखेंगे, यह जो स्वर है, स्वर की जो मात्रा है, यहाँ पे कुछ साथ लिखेवे हैं, रोटी, कबूतर, तितिदी, बादर, तो हम जिनमें स्वर कैसे लगाते हैं, आप देखेंगे, इसका हम करेंगे वर्ड विच्छे, क्या दिखने हैं आपर रोटी, तो हम आपने सबसे कहने क्या दिखना इस रड़, रा क्या है, फ्लेंचन, इस रिस की नीचे लगेगा, हन, अर ऱ एक क्या की मात्रा लगी है, ओकी, तो आप प्लस लगा कर, ओकी मात्र लगेगे, फिर दिखाए है टरफ, आप दिखेंगे टरफ, अप दिखेंगे टरफ, अब रम लग मत्र रो, रम लग मत्र रो, डम लग मत्र ए, पी, रो, पी. कि विक प्हुय के प्हुत, रे प्हुतर रे. र प्लस आ, ये हो गया क, भू, त, र, आ कहने का मतलब जब आप वर्ड विछेव कोरोगे, जिस वर्ड की उपर जो मात्रा होगी, वही वर्ड आपको लगाया जाएगा और जिस वर्ड की उपर कोई भी मात्रा नहीं होगी, उसके सामने लगेगा छोटा कव जैसे आपके देखा क, क क की उपर, क में कोई मात्रा नहीं हो, इसके सामने लगेगा और रग उपर, टर की उपर मात्रा है, वही मात्रा से उपर आई है, उसी की उपर से ब, बर ये जो मात्रा नहीं हो, त, र, में कोई मात्रा नहीं हो, त, उसके सामने लगेगा इसके बाद हैं तितली, तब, प्लस छोटी ई, प्लस तब, प्लस अ, प्लस ल, प्लस ई, यह हो गया तितली तो आपके देखा, जो स्वरों की मातार है, शब्दों की उपर जो रदिम है, जब उनका वड़ भी चेक करते हैं, वो इस प्रकार से किया जाता है इसके बाद है वड़ माला, वड़ों की सम्भू को वड़ माला कहा जाता है, आ से जित्ते भी पूरे वड़ है, वो पूरे वड़ माला के अंदरगर आ जाता है इसके बाद के देखें कि आप साइट रेंजन, तो साइट रेंजन किसे कहते हैं, जो दो बड़नों के योग से बनते हैं, उसे साइट रेंजन कहते हैं, साइट रेंजन केवल चाव बनते हैं, छत्र ग्या शत्र, किन दो बड़नों के योग से बनते हैं, सबसे पहरे क्या लि इसके बाद में तु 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 देखिए इसको जब हमें देखना है तु देखिए इसमें कौन से दो बढ़ है तु आप इससे शक्त बनाएंगे तु देखिए यह बढ़ गया है इसकी बाद है यह बनना है जब्लस, इह जाजिए जेश इयंजा जय से यह. इसकी बाद आपकोमें लाशन वाला शजब्लस सब्सक्राइब जैसे आपको समझे आई यह जो सईव्ड वेंजन है दो वेंजन की योग से बनता है इसलिए से सईव्ड वेंजन कहा जाता है सईव्ड वेंजन चार होते हैं छत्रव्य शव्ड इसके बाद आप देखेंगे सईव्ड आप्ष्ड की से किरते हैं इसमें पहला वर्ण जो होता है स्वर रहीत होता है और उसके आगे का जो वर्ण होता है वो स्वर सहीत होता है इस इसलिए इसे सहित सहताच्या कहा जाता है जैसे आदेखे यह लिखाया है मक्षन अब इसमें अधक और यह ख़गा है यह स्वर रही दो गया क्योंकि यह अधक्षर है और यह ख़गा है यह पूरा ख़गा है इसलिए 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 प्यार इसमें क्या होगा यह अधक्षर यह स्वर रहीत हो गया और जो यह यह आ गया यह स्वर सहीत हो गया इसके बाद देखेंगे अधुचा और छब पहला वर्ड स्वर्रहित और दूसरा स्वर्जहित तो स्वर्जार्च किसे कहते हैं जिसमें पहला वर्ड स्वर्रहित हो और दूसरा स्वर्जहित हो वो कहलाता है स्वर्जार्च इसके बादे किया अनुस्वार विसर्ग अनुस्वार जिसे आप बोलते हैं अ अंगुल का इसे ही अनुस्वार बोला जाता है विसर्ग आहा मतलब कुछ नहीं उसे ही कहा जाता है विसर्ग इसका उचारच होता है हर के समान होता है इसके बाद आए आपका अनुराशिक जिसे आप चंद्रविंदी बहुते हैं उसे ही अनुराशिक कहा जाता है इस चिन्नों का प्रयोग होता है जैसे देखें पहरा अनुस्वार हमने क्या निखला कुमं कुमं हमेशा लाइन के उपर अनुस्वार का प्रयोग होता है विजसक विशक है श्लया प्रयोग कर अनुस्वदी जैसे हमने लिखा अनुस्वार का प्रयोग किया जाता है अनुजद्रवियम यह लिखा आपके लाइन नि execution SHOT प्रियों किया पता है तो वेटा आपने इस पार्ट में पार्टों में देखा वर्ण, वर्ण के रूप, मात्राएं, सैंट प्रेंजन, सैंट राक्चर, अनुस्वाद, विसर्ग और अनुरासी ध्यान से आप से देखेंगे और संचेंगे धन्यवाद